गुजराद पर आसमानी आफ़त का सेतम जारी है एहमदाबाद में तीन घंटे में चार इंच बारिश के बाद पूरा शहर मानुस समंदर बन गया है सडकों पर इतना पानी है कि पूरी कारे डूब गई हैं लोग कमर तक पानी में आ जा रहे हैं जिस तरह की तस्वीरे और वीडियो सामने आ रहे हैं उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि एहमदाबाद में भारी बारिश के बाद हालात कितने खराब हैं कई गाडियां बीच रास्ते पर बंद हो गई सडकों पर तीन से चार फीट पानी भर गया है एहमदाबाद की कई इमारतों की पार्किंग में पानी भरा हुआ है पूरी की पूरी गाडियां डूब गई हैं बारिश के बाद हाल ऐसा है कि पूरी कारे अंदर समा गई हैं वहीं गुजरात में भारी बारिश का कहर सिर्फ एहमदाबाद में ही नहीं बर्पा है बलकि पूरा गुजरात बाड से करा रहा है सबसे बुरे हालात सौराष्टर और साउथ गुजरात के हैं वलसाड में चारों और सिर्फ पानी ही पानी नजर आ रहा है तेज बारिश की फसा हुआ था, NDRF की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद JCB में फसे ट्राइवर को रेस्क्यू किया गुजरात में भारी बारिश का दौर अभी जारी दहने की चेतावनी दी गई है चोटा, उद्यापोर, पंच महल, नर्मदा, भरूच, सूरत, भावनगर, राजकोट, अमरेली, जूनागर, वडोदरा और पोरबंदर में भारी बारिश का अनुमान है और 30-40 किलोमीटर घंटे की रफतार से हवाएं भी चलने का अनुमान लगाया गया है बिरो रिपोर्ट सच कहूं